Hello students, this is Nitin Dhingra और आज जो हम चैप्टर करने वाले हैं वो है क्लास नाइन का chapter number three atoms and molecule, और उसका फर्स्ट पार्ट ऑलरेडी हमने अपलोड कर दिया, आज सेकंड पार्ट कर रहे हैं। तो फर्स्ट पार्ट में हमने <clears throat> इंट्रोडक्शन देख लिया था Atoms and Molecules का कि Atoms क्या होते हैं, मॉलिक्यूल्स क्या होते हैं, और इससे रिलेटेड जो कुछ भी था वो हमने देख लिया था। आज जो हम पढ़ने वाले हैं स्टूडेंट्स, ये बहुत ज़्यादा इंपॉर्टेंट है। ये इवन नाइन्थ टेंथ और एक अगर इसके बाद आप साइंस लोगे, नॉन मेडिकल या मेडिकल लोगे, तो उसके लिए भी बहुत ज़्यादा इंपॉर्टेंट है। तो बेसिक कंसेप्ट्स हैं, बहुत बढ़िया से आपको पढ़ने हैं। तो आप देख रहे होंगे मैंने यहाँ पे कुछ नंबर्स लिखे हुए हैं, वन टू ट्वेंटी नंबर्स हैं ये। ये हैं, इनको बोलते हैं एटॉमिक नंबर। क्या बोलते हैं इनको? Atomic number. और ये एटॉमिक नंबर हैं और इनके सामने मैंने कुछ एलिमेंट्स लिखे हैं, ये उनके नेम हैं, जैसे hydrogen, helium, lithium, beryllium, boron, carbon, nitrogen, oxygen, fluorine, neon, sodium, magnesium, aluminium, then silicon, phosphorus, sulphur, chlorine, argon, cal-, potassium and calcium. ये वन टू ट्वेंटी एटॉमिक नंबर है, सीरीज़ में, सीरियल में नंबर है, ठीक है। अब हमें करना क्या है, इनके एटॉमिक नंबर याद करने हैं, ठीक है। हमें क्या याद करना है, इनका atomic number. For example oxygen बोलूँ तो आपको आना चाहिए एट, फॉर एग्जांपल क्लोरीन बोलूँ तो आना चाहिए सेवनटीन, बोलूँ कैल्शियम तो आना चाहिए ट्वेंटी। आपको ये एटॉमिक नंबर याद होने चाहिए। I hope कि आपको याद होंगे। अगर आपको ये एटॉमिक नंबर याद हैं तो इसके आगे मैं स्टार्ट करता हूँ, ठीक है। इसके आगे पढ़ते हैं। हमें पढ़ना क्या होता है स्टूडेंट्स, क्या होता है कि एक एटम होता है जो उस एटम के अंदर, एक एटम के अंदर <clears throat> कुछ ऑर्बिट्स होते हैं। चलो मैं बेसिकली फिर से बता देता हूँ, ये नेक्स्ट चैप्टर में हम पढ़ेंगे फोर्थ में। क्या होता है कि एक एटम होता है, एटम जनरली कैसे होते हैं, सर्कुलर होते हैं, ठीक है। एटम के सेंटर में क्या होते हैं, एटम के सेंटर में होता है न्यूक्लियस। न्यूक्लियस के अंदर दो चीज़ें मिलती हैं, एक होती है प्रोटॉन, एक होता है न्यूट्रॉन। और न्यूक्लियस के बाहर ये जो सर्कुलर हम बना रहे हैं, ऐसे सर्कुलर रास्ते होते हैं, इन सर्कुलर रास्तों को बोलते हैं क्या, ऑर्बिट। क्या बोलते हैं इन्हें, ऑर्बिट। ऐसे ही बहुत सारे सर्कुलर रास्ते होते हैं एटम के चारों तरफ, ठीक है। तो इन सर्कुलर रास्तों के ऊपर कौन घूमता है, इलेक्ट्रॉन। कौन घूमता है, इलेक्ट्रॉन। याद ये रखना है कि जो सबसे पहला ऑर्बिट होता है उसे बोलते हैं के, उसके बाद वाले को एल, उसके बाद वाले को एम, उसके बाद आता है एन, के एल एम एन। इस तरह से ये ऑर्बिट बढ़ते हुए चले जाते हैं, ठीक है। जो के ऑर्बिट है उसके अंदर इलेक्ट्रॉन आते हैं दो, मतलब आ तो एक भी सकता है <clears throat> पर मैक्सिमम इलेक्ट्रॉन आ सकते हैं दो। एल के अंदर आ सकते हैं एट, अगले एम के अंदर भी आ सकते हैं एट, उसके बाद आते हैं अठारह। बट हमें ये तीन ही याद रखने हैं कि सबसे पहले ऑर्बिट में इलेक्ट्रॉन आते हैं दो, दूसरे में आ सकते हैं आठ, तीसरे में भी आ सकते हैं आठ। आ सकते हैं का मतलब इससे कम भी आ सकते हैं, एक भी आ सकता है, दो भी, तीन, चार, पाँच, छः, सात, आठ। आठ से अगर सेकंड ऑर्बिट में नौ इलेक्ट्रॉन हो आने की कोशिश करेंगे तो आठ तो इसमें आ जाएंगे, जो नाइन्थ होगा वो इसमें आएगा। ऐसे ही फर्स्ट ऑर्बिट में दो ही इलेक्ट्रॉन आ सकते हैं। अगर किसी एटम के पास चार इलेक्ट्रॉन हैं तो दो तो फर्स्ट ऑर्बिट में आ जाएंगे और जो बाकी बचे हुए दो किस में आ जाएंगे, सेकंड में आ जाएंगे। अगर किसी एटम के पास ग्यारह इलेक्ट्रॉन हैं तो दो फर्स्ट में आएंगे, आठ सेकंड में आएंगे, दो और आठ दस, उसके पास कितने ग्यारह, तो थर्ड ऑर्बिट में एक आएगा। समझ गए आप मेरी बात? अभी आप यहाँ तक अगर समझ गए हैं तो अब मैं यहाँ से देता हूँ। फॉर एग्जांपल जैसे मैंने एल्यूमिनियम लिया, एल्यूमिनियम का एटॉमिक नंबर कितना है थर्टीन, तो एल्यूमिनियम का अगर एटॉमिक नंबर थर्टीन है तो फर्स्ट ऑर्बिट में आएंगे टू, सेकंड में आएंगे एट, दो और आठ कितना हो गया दस, कितने बचे तीन, तो थर्ड ऑर्बिट में आएंगे उसके पास तीन। ठीक है, ऐसे ही अगर मैं फॉस्फोरस की बात करूं, फॉस्फोरस का एटॉमिक नंबर है पंद्रह, <clears throat> तो उसके फर्स्ट ऑर्बिट में आ जाएंगे दो, सेकंड में आ जाएंगे आठ, कितने हो गए दस, अब बचे कितने पाँच, और ये थर्ड ऑर्बिट है इसमें कितने आएंगे पाँच। अगर मैं हाइड्रोजन की बात करूं तो हाइड्रोजन का एटॉमिक नंबर कितना है एक, तो उसके फर्स्ट ऑर्बिट में ही कितने आ जाएंगे एक आ जाएंगे, बस इसके बाद आएंगे ही नहीं। ठीक है, अगर मैं बात करूं एटॉमिक नंबर दो की, जिसका एटॉमिक नंबर दो है वह हीलियम, उसके पास फर्स्ट ऑर्बिट में ही कितने आ जाएंगे दो। ठीक है, अगर मैं बात करूं बोरोन की, एटॉमिक नंबर है पाँच, तो पाँच है तो फर्स्ट ऑर्बिट में आएंगे दो, ठीक है, बचे कितने तीन, तो सेकंड ऑर्बिट में कितने आएंगे तीन। जो ये मैं लिख रहा हूँ ना, चलो एक और लिखता हूँ, क्लोरीन का लिखता हूँ, क्लोरीन है सत्रह, तो फर्स्ट ऑर्बिट में आएंगे टू, सेकंड में मैक्सिमम आ सकते हैं आठ, आठ आगे, बचे कितने सात, तो थर्ड में कितने आएंगे सात। ठीक है, फॉर एग्जांपल पोटेशियम है, पोटेशियम का एटॉमिक नंबर है नाइनटीन, फर्स्ट में आएंगे टू, फिर आएंगे एट, फिर आएंगे एट, दो और आठ दस और आठ अठारह, बचा एक उन्नीसवां, ये एम के बाद अगला ऑर्बिट जो आएगा एन, उसके अंदर आएगा। तो ये जो मैंने लिखा है कोमा डाल डाल के, ये मैंने लिखा है कि फर्स्ट ऑर्बिट में इतने आ गए, सेकंड में इतने आ गए, थर्ड में इतने आ गए, ऐसे लिखा है। इसको क्या बोलते हैं? इसको बोलते हैं इलेक्ट्रॉनिक कॉन्फ़िगरेशन। क्या बोलते हैं इसे? इलेक्ट्रॉनिक कॉन्फ़िगरेशन, यानी कि किसी एटम के अंदर इलेक्ट्रॉन कैसे बटे हुए हैं। ठीक है, तो ये इन सब का इलेक्ट्रॉनिक कॉन्फ़िगरेशन आपको आना चाहिए, लिखना बहुत आसान है। ट्वेंटी का कैसे लिखोगे? टू एट एट फिर टू। सिक्सटीन का कैसे लिखोगे? टू एट सिक्स। ठीक है, टेन का कैसे लिखोगे? टू कोमा एट, पूरे पूरे आगे, फर्स्ट में दो आ सकते थे और सेकंड में आठ आ सकते तो फुल हो गया। तो ऐसे अगर आपको ये इलेक्ट्रॉनिक कॉन्फ़िगरेशन लिखना आ गया है तो नेक्स्ट चीज़ जो मैं आपको बताने वाला हूँ उसको बोलते हैं वैलेंसी। क्या बोलते हैं स्टूडेंट? जो मैं बताने वाला हूँ आपको उसको बोलते हैं वैलेंसी। वैलेंसी तो बहुत ज़्यादा इंपॉर्टेंट है। वैलेंसी कैसे निकालते हैं वो हम सीख लेते हैं। वैलेंसी निकालना बहुत आसान है अगर आपको ये लिखना आ गया तो, इसलिए मैंने पहले करा है। अब देखो आपने ये लिख दिया। वैलेंसी क्या होता है? किसी भी एटम के आउटर मोस्ट ऑर्बिट में, देखो इस एटम का आउटर मोस्ट ऑर्बिट है ये, इसका आउटर मोस्ट ऑर्बिट है ये, इसका आउटर मोस्ट ऑर्बिट है ये, तो किसी एटम के आउटर मोस्ट ऑर्बिट में कितने इलेक्ट्रॉन आते हैं उसे बोलते हैं वैलेंसी। वैलेंसी का मतलब मैं बिल्कुल सरल, बिल्कुल इजी वे में आपको बता देता हूँ। वैलेंसी का मतलब ये समझो, देखो मेरे हाथ हैं दो, तो मैं दो चीज़ों को पकड़ सकता हूँ, एक इधर से एक इधर से। ऑक्टोपस या कोई कोई और ऐसा एनिमल या कोई भी ऐसी चीज़ जिसके दो से ज़्यादा हाथ हों, अगर किसी के सपोज आठ हाथ हैं तो वो कितनी चीज़ें पकड़ सकेगा? आठ। अगर किसी के दस हाथ हैं तो दस पकड़ सकेगा। ऐसे ही एटम के कितने हाथ हैं, यानी कि एटम के पास कितने इलेक्ट्रॉन हैं जो कि बाहर वाले ऑर्बिट में पड़े हैं, जैसे यहाँ पे एक सात पाँच एक, तो कितने इलेक्ट्रॉन एटम के बाहर वाले ऑर्बिट में पड़े हैं इसको बोलते हैं वैलेंसी। और जिस एटम की जितनी वैलेंसी होती है उतने ही दूसरे atoms के साथ वो जुड़ जाता है। ठीक है, तो वैलेंसी समझ गए ना। वैलेंसी क्या होता है? किसी एटम के बाहर वाले ऑर्बिट में कितने इलेक्ट्रॉन्स हैं, और जिस एटम के पास बाहर वाले ऑर्बिट में जितने इलेक्ट्रॉन्स होंगे उतने ही दूसरे atoms के साथ वो जुड़ेगा। ठीक है, अब चीज़ इसमें ये देखनी है कि अगर किसी एटम के बाहर वाले ऑर्बिट में, किसी एटम के बाहर वाले ऑर्बिट में, चलो पहले हम देखते हैं इस, इस एटम के बाहर वाले ऑर्बिट में कितने इलेक्ट्रॉन हैं? एक। इसके बाहर वाले ऑर्बिट में कितने इलेक्ट्रॉन हैं? सेवन। इसके में है फाइव। ठीक है, ऐसे ही इसके मैंने तीन लिखे हैं, इसमें इसके बाहर वाले में है दो, इसमें है एक, ऐसे लिख दिया हमने सपोज करके सुनो। ठीक है, तो किसी एटम के जो बाहर वाले ऑर्बिट में इलेक्ट्रॉन है वो उसकी क्या कहलाती है? वैलेंसी। तो अगर ये इसकी बात करें, ये है पोटेशियम, एटॉमिक नंबर नाइनटीन, इसकी वैलेंसी कितनी होगी? वन। इसकी वैलेंसी कितनी होगी? सेवन। इसकी फाइव। बट आपने याद ये रखना है किसी भी एटम की वैलेंसी फोर से ज़्यादा नहीं हो सकती। तो आप कहोगे कि सर इसकी वैलेंसी सेवन बोल दी आपने, इसकी वैलेंसी फाइव बोल दी। याद रखना है अगर वैलेंसी चार से ज़्यादा बढ़ती हुई दिखे या फिर किसी एटम के बाहर वाले ऑर्बिट में चार से ज़्यादा इलेक्ट्रॉन दिखें तो आपको करना क्या है, उस नंबर को एट में से माइनस कर देना है। जैसे ये सेवन है तो इसको एट में से माइनस कर दो, कितना आएगा? वन।
जैसे फाइव है, इसको एट में से माइनस कर दो, कितना आएगा? थ्री, ठीक है। तो इसकी वैलेंसी हुई वन, इसकी भी वैलेंसी हुई वन, इसकी हुई थ्री, इसकी वन, ठीक है। तो सबसे पहले मैंने आपको एटॉमिक नंबर बताया, एटॉमिक नंबर के बाद मैंने आपको इलेक्ट्रॉनिक कॉन्फ़िगरेशन लिखना दिखाया सिखाया, कॉन्फ़िगरेशन के बाद मैंने आपको वैलेंसी बताया कि number of electron present in the outermost orbit, जितने आउटर मोस्ट ऑर्बिट में है, ठीक है। तो हमने देखा और वैलेंसी निकालना भी हमने सीख लिया। तो स्टूडेंट्स अगर आपने वैलेंसी निकालना सीख लिया है तो हमारा जो नेक्स्ट बहुत ज़्यादा इंपॉर्टेंट टॉपिक है वो हम करने जा रहे हैं अब, वो है राइटिंग द केमिकल फॉर्मूलाज, जो कि आपकी बुक में दिया हुआ है। बहुत आसानी से देखो, केमिकल फॉर्मूला लिखना है हमने सपोज करके कैल्शियम क्लोराइड, क्लो क्लोराइड, इसको रब कर देते हैं एक मिनट, कैल्शियम क्लोराइड स्पेलिंग चेक कर लेना, ठीक है। कैल्शियम क्लोराइड का फॉर्मूला मैंने लिखना है। अब देखो कैल्शियम क्लोराइड में अब इनके सिंबल्स भी आपको याद होने चाहिए। जैसे हाइड्रोजन का सिंबल होता है एच, हीलियम का एच ई, लिथियम का एल आई, बेरिलियम का बी ई, बोरोन का बी, कार्बन का सी, नाइट्रोजन का एन, ऑक्सीजन का ओ, फ्लोरीन का एफ, नियोन का एन ई, सोडियम का एन ए, मैग्नीशियम का एम जी, एल्यूमिनियम का ए एल, सिलिकॉन का एस आई, फास्फोरस का पी, सल्फर का एस, क्लोरीन का सी एल, आर्गन का ए आर, पोटेशियम का के, कैल्शियम का सी ए, ठीक है। तो ये मैंने सिंबल्स भी इनके सामने लिख लिए। अब आपको फॉर्मूला लिखना है कैल्शियम क्लोराइड। तो कैल्शियम का सिंबल है सी ए, मैंने लिखा सी ए, क्लोराइड मतलब क्लोरीन, क्लोरीन का सिंबल है सी एल। तो यानी कि इसका फॉर्मूला कैसे बनेगा, सी ए सी एल बनेगा। अब देखना यह है कि इसमें थोड़े बहुत चेंजेस मैंने करना है, बट हाँ कैल्शियम क्लोराइड में कैल्शियम सी ए लिखा जाएगा और क्लोराइड में सी एल लिखा जाएगा। अब देखो, अब मैंने ये देखना है जो कैल्शियम है उसकी वैलेंसी कितनी है। तो कैल्शियम की वैलेंसी कितनी, ये देखने के लिए मैंने टेबल देखा तो कैल्शियम का एटॉमिक नंबर था ट्वेंटी, कितना था ट्वेंटी। तो मैं अब रफ वर्क कर लेता हूँ। देखो क्या रफ कर, रफ वर्क करूंगा मैं। देखो कैल्शियम का एटॉमिक नंबर था ट्वेंटी, ट्वेंटी को कैसे लिखूंगा मैं, two eight eight two. First orbit में टू आ सकते थे, सेकंड में एट, थर्ड में एट, उसके बाद एटीन आते, पर यहाँ पे टू ही बचे। दो और आठ दस और आठ अठारह और दो बीस। तो कैल्शियम के आउटर मोस्ट ऑर्बिट में कितने इलेक्ट्रॉन हैं, टू। तो कैल्शियम की वैलेंसी कितनी होनी चाहिए, टू, क्योंकि ये, ये छोटा है फोर से, ठीक है, फोर से ज़्यादा तो नहीं है, तो इसलिए इसकी वैलेंसी मैंने टू ही लिख दी। तो अब मुझे पता है कि कैल्शियम की वैलेंसी कितनी है, टू। ओके, तो मैंने देख लिया कि कैल्शियम की वैलेंसी दो है। अब मुझे देखना है कि क्लोरीन की वैलेंसी कितनी है। तो क्लोरीन का एटॉमिक नंबर मैंने देखा सेवनटीन, तो सेवनटीन को कैसे लिखूंगा मैं, two एट सेवन, दो और आठ दस और सात सत्रह। तो इसके आउटर मोस्ट ऑर्बिट में कितने इलेक्ट्रॉन आए? सेवन। क्या किसी की वैलेंसी चार से ज़्यादा हो सकती है? नहीं। अगर चार से ज़्यादा हो जाए तो हम क्या करते हैं, एट में से माइनस। तो ये सेवन है, एट में से माइनस किया तो आया वन। तो कैल्शियम की वैलेंसी, क्लोरीन की वैलेंसी कितनी आई? वन। तो भाई देखो <clears throat> इसके नीचे लिखा टू, क्योंकि कैल्शियम की वैलेंसी कितनी है? टू। क्लोरीन की वैलेंसी कितनी है? वन। लिख दिया, ठीक है जी। अब कर दो क्रॉस मल्टीप्लाई, सी ए को करो वन से मल्टीप्लाई, सी एल को करो टू से। तो सी ए को वन से किया तो सी ए ही आ गया, और सी एल को टू से किया तो आ गया C L two. This is formula for calcium chloride. समझ गए जी, कितना इजी था, वेरी इजी। नेक्स्ट करते हैं हम कार्बन क्लोराइड। अब आप कहोगे कि क्लोराइड से क्या प्यार होगा, बट देख लो। तो कार्बन का एटॉमिक नंबर देखो, कार्बन का एटॉमिक नंबर है सिक्स, कार्बन का एटॉमिक नंबर है कितना? सिक्स। इसको कैसे लिखेंगे? टू कोमा फोर, है ना। तो कार्बन की वैलेंसी कितनी हुई? फोर, ठीक है। अच्छा, क्लोराइड, क्लोरीन की valency two comma eight comma seven, अभी लिखा था सेवन है लास्ट ऑर्बिट में, तो एट में से माइनस करना पड़ेगा तो वन। तो कैल्श कार्बन क्लोराइड में क्या लिखूंगा? C C L, C for carbon, chloride for C L. Carbon की वैलेंसी आई चार, क्लोरीन की वैलेंसी है वन। क्या करेंगे? क्रॉस मल्टीप्लाई, कार्बन को इससे, इसको इससे, कार्बन को वन से किया तो सी, सी एल को फोर से किया तो सी एल फोर। क्या आंसर आया? सी सी एल फोर। क्या आपको समझ आ रहा है स्टूडेंट्स? I hope कि आपको समझ आ रहा होगा, बहुत ईजीली समझ आ जाएगा, ठीक है। अच्छा, अभी मैं नेक्स्ट लिख देता हूँ। नेक्स्ट कौन सा लिखूँ जी? बोलो बोलो बोलो। सोडियम क्लोराइड लिख दें क्या? फिर क्लोराइड ही आ रहा है, चलो लिख देते हैं, सोडियम क्लोराइड लिख देते हैं, ठीक है। ये सोडियम क्लोराइड नहीं, अब मैं आपको कुछ ऐसे बता देता हूँ जिसको है ना आपको वैलेंसी डायरेक्ट याद करनी है। जैसे, जैसे कार्बोनेट, किसी की लास्ट में आए कार्बोनेट, तो कार्बोनेट को आपने क्या लिखना है? सी ओ थ्री, और सी ओ थ्री की वैलेंसी होती है टू, याद रखना है आपने, कितनी होती है? टू। सल्फेट, अगर लिखा है सल्फेट, तो सल्फेट होता है एस ओ फोर, इसकी वैलेंसी कितनी होती है? टू, ये आपने याद रखनी है। हाइड्रोक्साइड, हाइड्रोक्साइड, हाइड्रोक्साइड को लिखते हैं ओ एच, इसकी वैलेंसी कितनी होती है? वन, ये आपने याद रखना है बस। देखो अब फॉर्मूला लिखना है मैंने मैग्नीशियम हाइड्रोक्साइड का, किसका जी? Magnesium hydroxide. अब मैग्नीशियम का एटॉमिक नंबर कितना है? बारह। तो बारह को कैसे लिखेंगे? मैग्नीशियम को लिखा मैंने बारह, बारह यानी कि टू कोमा एट कोमा टू, यानी मैग्नीशियम की वैलेंसी कितनी है? टू। हाइड्रोक्साइड यानी ओ एच, ओ एच की वैलेंसी कितनी है? वन। तो यानी कि फॉर्मूला तो बनेगा एम जी ओ एच, ठीक है, और ओ एच जो है ना इकट्ठा है, ये आपने याद रखना है। अब मैग्नीशियम की वैलेंसी लिखी मैंने टू, ओ एच की वैलेंसी कितनी है? वन। अब क्रॉस मल्टीप्लाई कर देंगे, एम जी को वन से, ओ एच को टू से, तो फॉर्मूला क्या बनेगा? एम जी ओ एच इकट्ठा है तो ब्रैकेट में लिख दिया ट्वाइस, दो बार आ गया। क्या आपको समझ आया? समझ आ गया स्टूडेंट्स, बहुत ही आसान है, अगर आपने जो मैंने सिखाया आपने बहुत अच्छे से सीख लिया तो। अच्छा, नेक्स्ट फॉर्मूला हम लिखते हैं कैल्शियम कार्बोनेट। ठीक है, किसका फॉर्मूला लिखेंगे हम? देखो हम लिखेंगे कैल्शियम कार्बोनेट का, सी कैल्शियम कार्बोनेट कैसे लिखते हैं हम? देखो कैल्शियम कार्बोनेट, तो भाई कैल्शियम है ट्वेंटी, ट्वेंटी का एटॉमिक नंबर है इसका, तो two comma eight comma eight comma two, तो कैल्शियम की वैलेंसी हुई टू, और कार्बोनेट की वैलेंसी कितनी मैंने बता दी है टू, तो यानी कैल्शियम में आएगा सी ए और कार्बोनेट को लिखते हैं सी ओ थ्री, लिख दिया। अब कैल्शियम की वैलेंसी कितनी है टू, ठीक है जी, कार्बोनेट की वैलेंसी भी कितनी है टू, लिख दिया। अब आपने याद ये रखना है, अगर दोनों सेम टू सेम आ जाएं, ठीक है, तो क्रॉस मल्टीप्लाई करने की ज़रूरत नहीं है, तो इसको कैंसिल कर दो, इसका आंसर हो जाएगा सीधा ही C A C O three calcium carbonate. बिल्कुल बहुत ही ज़्यादा ईजी। क्या गाइज आपको समझ आया? I hope के बहुत अच्छे से समझाया मैंने और बहुत अच्छे से समझ आ भी गया होगा। ठीक है स्टूडेंट्स, तो इससे नेक्स्ट टॉपिक की तरफ बढ़ते हैं। अब आप जितने मर्जी फॉर्मूले निकालते चलो, आपको फॉर्मूला आएगा ही आएगा, डेफिनेटली आएगा, ऐसा हो ही नहीं सकता कि आप फॉर्मूला बना ना सको। ठीक है, ठीक है स्टूडेंट्स, ओके जी। चलो नेक्स्ट टॉपिक है जी मॉलिक्यूलर मास। बहुत आसान है, बहुत ही ज़्यादा आसान। ठीक है, आपको मॉलिक्यूलर मास निकालना आना चाहिए। तो देखें क्या मॉलिक्यूलर मास कैसे निकलता है, आसान है जी मॉलिक्यूलर मास। इसके बाद एक टॉपिक और कराएंगे और चैप्टर हो जाएगा फिनिश। मॉलिक्यूलर मास जैसे आ गया वाटर लिख दिया H two O, find the molecular mass. तो जैसे मैंने एटॉमिक नंबर लिखे हुए हैं ना, ऐसे ही एटॉमिक मास भी होते हैं। क्या होता है एटॉमिक मास? कुछ के एटॉमिक मास आपको याद कर लेने चाहिए। जैसे हाइड्रोजन का एटॉमिक मास होता है वन, ऑक्सीजन का एटॉमिक मास कितना होता है सिक्सटीन, ठीक है, कार्बन का एटॉमिक मास होता है ट्वेल्व, जिसका ज़्यादातर आपको पूछा जा सकता है। क्लोरीन का एटॉमिक मास होता है कितना, ये सेवनटीन है तो इसका होता है थर्टी, थर्टी वन या थर्टी फोर, थर्टी फोर लगा लो, थर्टी थ्री पॉइंट फाइव होता है, थर्टी थ्री लगा देते हैं, ठीक है, थर्टी थ्री होता है, क्रॉस चेक कर लेना यार, है ना। ऐसे ही कैल्शियम है, कैल्शियम का होता है फोर्टी, ऐसे तो नहीं भी होगा तो पेपर में आपको गिवन होगा एटॉमिक मास, क्योंकि एटॉमिक मास जो है ना सीरीज में तो होता नहीं, रैंडम होता है, तो याद नहीं भी होगा तो कैसे करेंगे। फॉर एग्जांपल सोडियम है तो सोडियम का होता है ट्वेंटी थ्री पॉइंट फाइव, ठीक है, 23 ले लेते हैं जनरली। तो अब आपको फाइंड आउट करना है कि find the molecular mass of water. तो बहुत ईजी है, देखो एच, एच क्या है, एटॉमिक मास 1, और कितनी बार आ रहा है, 2 बार, प्लस ऑक्सीजन का कितना है 16, 2 इंटू 1 2 प्लस 16 कितना आ गया 18। ये सीख लो क्योंकि इससे नेक्स्ट टॉपिक जो है ना इसी के ऊपर डिपेंडेंट है, mole concept, very easy concept है। तो वाटर का कितना आ गया, इतना समझ आ गया। नेक्स्ट आया अगर आपको कैल्शियम कार्बोनेट, अभी लिखा था हमने सी ए सी ओ थ्री, इसका मोलिकुलर मास निकालना है तो निकालते हैं भाई। कैल्शियम का एटॉमिक मास 40, कार्बन का 12, ऑक्सीजन का 16, और कितने आ रहे हैं ऑक्सीजन 3 इंटू 3, तो 40 इंटू 12 हो गया 52, 16 इंटू 3 48, यानी कि 100। तो कैल्शियम कार्बोनेट का एटॉमिक मास आ गया 100, बिल्कुल आसान। तो गाइस क्या आपको ये समझ आया? आ गया है तो ठीक है, इसे नेक्स्ट टॉपिक हम करते हैं, पर मैं ये लिख लेता हूँ। देखो चलो मैं ऐसे लिखा रहने देता हूँ इतना ही, मैं नेक्स्ट टॉपिक आपको बताता हूँ क्या है। नेक्स्ट टॉपिक का नाम है मोल कंसेप्ट। क्या नाम है जी? मोल कंसेप्ट। बहुत ही इंपॉर्टेंट, बच्चों को समझ ही नहीं आ रहा होता क्या हो गया क्लास में, समझ नहीं आ रहा। मैं आपको बता देता हूँ भाई, है हाँ कहीं समझ भी आ जाता होगा, बट चलो फिर से समझ लेते हैं। मोल कंसेप्ट, मोल कंसेप्ट क्या कहता है भाई? मोल कंसेप्ट होता ये है कि अगर मैं किसी शॉप पे जाता हूँ शुगर लेने के लिए, मैं बोलता हूँ कि मुझे शुगर चाहिए 1 किलोग्राम, वो कहेगा ठीक है जी ले लो 1 किलोग्राम, ओके ले लिया भाई। फिर मैंने कहा, मैं गया ऑरेंज लेने के लिए, मैंने कहा 1 दर्जन, एक दर्जन या 1 डजन ऑरेंजेस दे दो, उसने दे दिए मुझे 12 ऑरेंजेस, ले जाओ भाई। क्योंकि ये चीज़ें बड़ी थी, मेजरेबल थी, तो ये मेज़र हो गई, इसलिए मेज़र कर ली। चीनी भी अगर मैं कहूँ कि मुझे एक दाना दे दे, तो एक दाना थोड़ी देगा वो मुझे, वो 1 किलोग्राम ही देगा, ठीक है। तो जो Atoms होते हैं ना वो बहुत ज़्यादा छोटे होते हैं। Atoms क्या होते हैं? बहुत ज़्यादा छोटे होते हैं। तो जो Atoms बहुत ज़्यादा छोटे होते हैं तो उनका वेट कर पाना डिफ़िकल्ट होता है, ठीक है, कि ये कितने कितने एक एट, अगर मैं किसी शॉप पे जाऊं, किसी उसको बोलूं केमिस्ट को कि भाई मुझे आप क्या करो एक एटम दे दो, वो कहेगा सर एक एटम को देख ही नहीं सकते तो मैं दूंगा कैसे। ठीक है बात भाई, एक एटम को दे पाना पॉसिबल नहीं है। तो फिर क्या कंसेप्ट लगाया जाए, तो इस प्रॉब्लम को सॉल्व करने के लिए कंसेप्ट आया मोल कंसेप्ट। जैसे वेट की यूनिट हमने रखी है किलोग्राम, Atoms को मेजर करने के लिए यूनिट रखी गई है क्या, मोल। अब मोल है क्या, अब आपने याद ही रखना है, अगर मैंने किसी भी चीज़ का 1 मोल लिया, अब क्या होगा वो मैं बताऊंगा, बट आप याद रखो कि किसी भी चीज़ का 1 मोल कितना होता है, तो 1 मोल होता है 6.022 into ten to the power twenty three particles. अगर मैंने हाइड्रोजन के 1 मोल ले लिए अगर मैंने हाइड्रोजन के वन मोल ले लिए तो अब उसके वन मोल के अंदर इतने पार्टिकल आएंगे, ठीक है। अगर मैंने ऑक्सीजन का वन मोल ले लिया तो उसके अंदर इतने ही पार्टिकल आएंगे। अगर मैंने कहा वाटर का मॉलिक्यूल है, ठीक है, water H two O, H two O का वन मोल दे दो तो उसके अंदर पानी के भी इतने पार्टिकल या इतने मॉलिक्यूल आएंगे। मैं जिस भी चीज़ का वन मोल ले लूँ पार्टिकल कितने होंगे, इतने। जैसे एक दर्जन में, एक दर्जन में बारह थे ना, वैसे ही वन मोल में इतने ही पार्टिकल आते हैं। अब सवाल ये पैदा हुआ, पार्टिकल तो इतने हैं, वेट कैसे करेंगे कि ये भाई ये वन मोल हो गया है या नहीं हो गया। तो वन मोल करने का सबसे आसान तरीका क्या है, जिस भी चीज़ का आपने वन मोल करना हो, किसी भी चीज़ का, उसका एटॉमिक मास निकाल लो, ठीक है। जैसे सोडियम है, सोडियम का वन मोल लेना है मैंने सपोज, ठीक है, तो अगर सोडियम के Atoms का मैंने वन मोल लेना है तो सोडियम का एटॉमिक मास निकाल लो। तो जिसका एटॉमिक मास जितना, जिसका एटॉमिक मास जितना होगा उतने ही ग्राम ले लेना है। फॉर एग्जाम्पल, फॉर एग्जाम्पल हाइड्रोजन है, ठीक है, उदाहरण के लिए, एग्जाम्पल के लिए समझते हैं हाइड्रोजन। हाइड्रोजन का एटॉमिक नंबर है एक और एटॉमिक मास भी कितना है, एक, ठीक है। तो अगर मैं हाइड्रोजन के एटम का वन ग्राम मुझे वेट मिल जाए, वन ग्राम ऑफ हाइड्रोजन मिल जाए, तो उसका वन ग्राम कितना होगा, वन मोल, ठीक है। ऑक्सीजन की बात करते हैं, ऑक्सीजन का एटॉमिक मास कितना है, मैंने यहाँ पे लिखा है देखो सिक्सटीन। तो अगर ऑक्सीजन के मुझे सिक्सटीन ग्राम मिल जाएं तो वो कितना होगा, वन मोल, बिल्कुल बढ़िया। फिर मैंने वाटर का भी एटॉम, एटॉमिक मास निकाला था ना, या मॉलिक्यूलर मास निकाला था, कितना आया था, एटीन। ये H का एटॉमिक मास एक इंटू टू किया प्लस सिक्सटीन किया अठारह। तो अगर अठारह ग्राम वाटर मिल गया, कितना, अठारह ग्राम, तो कितके इक्वल होगा, वन मोल के। तो अठारह ग्राम के अंदर, अठारह ग्राम के अंदर वन मोल होगा वाटर का, और उस वन मोल के अंदर पार्टिकल कितने होंगे, इतने, ठीक है। Calcium carbonate, calcium carbonate, calcium carbonate का वन मोल कितना होगा, इसका हमने मोलिकुलर मास निकाला, कितना आया था, सौ। तो अगर मैंने हंड्रेड ग्राम कैल्शियम कार्बोनेट ले लिया तो hundred gram of calcium carbonate कितना होगा, वन मोल के इक्वल होगा, और उस वन मोल में कितने पार्टिकल आएंगे, six point zero two three into ten to power twenty three. Right students, I hope कि आपको समझ आ गया। फिर से रिपीट करता हूँ, वन मोल कितना होता है जितना एटॉमिक मास या मोलिकुलर मास होता है। आप मोलिकुलर मास कैलकुलेट करो, जितना मोलिकुलर मास आए उसको ग्राम में लिख लो। हंड्रेड आया था मोलिकुलर मास कैल्शियम कार्बोनेट का, तो hundred gram of calcium carbonate one mole के बराबर। वाटर का मोलिकुलर मास आया था अठारह, तो अठारह ग्राम ऑफ वाटर कितना, वन मोल, और हर चीज़ का वन मोल इतना ही होता है, ठीक है। और न्यूमेरिकल आता है इसके ऊपर, मोल कंसेप्ट के ऊपर, और इसी तरीके से आएगा, बहुत ही आसान। जैसे कि मैं अभी अभी आपको एग्जांपल दे दूं तो ये मैंने सॉल्व तो किया ही हुआ है। देखो क्वेश्चन क्या आएगा आपको, find the number of particles, find the number of particles present in five mole of water, ठीक है। तो भाई पाँच मोल वाटर के हैं और पार्टिकल निकालो कितने हैं। भाई पाँच मोल वाटर छोड़ो, किसी के भी हों, एबीसी के पार्टिकल कितने होंगे, एक मोल में है six point zero two two into ten to the power twenty three, five mole में कितने होंगे, इसको फाइव से कर दूंगा मल्टीप्लाई, तो फाइव मोल चाहे मैं वाटर का लूँ तब भी इतने पार्टिकल, फाइव मोल चाहे मैं कैल्शियम कार्बोनेट का लूँ तब भी इतने ही पार्टिकल आएंगे। अगला क्वेश्चन क्या आ सकता है, अगला क्वेश्चन आ सकता है व्हाट इज द वेट, कितना वेट होगा फाइव मोल पार्टिकल के अंदर वाटर के, वाटर के फाइव मोल कितने ग्राम से बनेंगे। तो भाई वाटर का एटॉमिक मास मैंने निकाला अठारह, अठारह ग्राम में एक मोल, तो फाइव मोल कितने में बनेगा, अट्ठारह इंटू पाँच नब्बे। तो जब नब्बे ग्राम मैंने अगर वाटर लिया तो वो किसके इक्वल होगा, फाइव मोल के। या क्वेश्चन ऐसे भी आ सकता है, you have ninety gram of water, आपके पास नब्बे ग्राम वाटर हैं, इसके अंदर कितने मोल्स बनेंगे। तो नब्बे ग्राम तो है वाटर, वाटर का एटॉमिक मास आता है अठारह, नाइन्टी बाई एटीन आ गया फाइव मोल। स्टूडेंट्स बिल्कुल इजीली कराया है, बहुत अच्छे से कराया है, आपको आई होप समझ आ गया होगा। नहीं समझ आया है तो आप मुझे बता सकते हैं, समझ आ गया है तो शेयर वगैरह आप कर सकते हैं। चलो थैंक यू जी।